माता-पिता की इच्छा के विरुद्ध किशोर अवस्था में शादी करने के फैसले के कई नकारात्मक प्रभाव हो सकते हैं। जीवन के इस महत्वपूर्ण निर्णय में अनुभव, मार्गदर्शन और समझदारी आवश्यक होती है, जो किशोरावस्था में अक्सर विकसित नहीं होती। नीचे कुछ वास्तविक घटनाओं और उदाहरणों के माध्यम से इस निर्णय के परिणामों को समझाया गया है। डार डी एक, आर्थिक अस्थिरता और ज़िम्मेदारी का बोझ। अक्सर देखा गया है कि किशोर अवस्था में शादी करने वाले लड़के अच्छी तरह से आर्थिक रूप से स्थिर नहीं होते हैं। यह स्थिति आगे चलकर कई समस्याओं का कारण बन सकती है। उदाहरण के लिए, यदि एक किशोर आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर नहीं है और उसकी नौकरी स्थायी नहीं है, तो उसे और उसके साथी को आर्थिक संघर्षों का सामना करना पड़ता है। नौकरी या कमाई में अस्थिरता घर के खर्चों और आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाती, जिससे तनाव और मतभेद उत्पन्न होते हैं। उदाहरण 18 वर्षीय लड़के ने माता-पिता की इच्छा के खिलाफ शादी की, लेकिन उसे कोई स्थायी नौकरी नहीं थी। इस कारण उसकी पत्नी और वह लगातार आर्थिक समस्याओं में फंसे रहे और उनके बीच मतभेद बढ़ते गए। अंततः यह रिश्ते में कड़वाहट का कारण बना। समझ का अभाव। किशोर अवस्था में मनोवैज्ञानिक और भावनात्मक परिपक्वता की कमी होती है। ऐसे समय में एक व्यक्ति अपने जीवन में सही और गलत का फैसला अच्छी तरह नहीं कर पाता। शादी जैसी ज़िम्मेदारी संभालना किशोरों के लिए बहुत चुनौतीपूर्ण हो सकता है। रिश्तों को निभाने और समझाने के लिए जिस धैर्य और संयम की आवश्यकता होती है, वह किशोर अवस्था में प्रायः नहीं होती। उदाहरण, एक सत्रह वर्षीय लड़की ने घर से भागकर शादी कर ली। शुरू में वह बहुत खुश थी, लेकिन जल्द ही उसे रिश्ते में भावनात्मक और सामाजिक समस्याओं का सामना करना पड़ा। दोनों में झगड़े होने लगे और समझदारी की कमी के कारण उनका रिश्ता ज़्यादा समय तक नहीं चल पाया। दर्जी तीन, परिवार और समाज का समर्थन न मिलना। माता-पिता की इच्छा के विरुद्ध जाकर की गई शादी में परिवार और समाज का समर्थन मिलना मुश्किल होता है। समर्थन के बिना कई बार दंपति को अकेले ही अपनी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। सामाजिक आलोचना और परिवार से दूरी मनोवैज्ञानिक रूप से कमज़ोर कर सकती है। उदाहरण, एक 19 वर्षीय लड़के ने माता-पिता की मर्ज़ी के खिलाफ शादी की और अपने परिवार से अलग हो गया। उसे आर्थिक और मानसिक सहयोग की कमी महसूस होने लगी। धीरे धीरे वह अवसाद और असंतोष का शिकार हो गया, जिससे उसके रिश्ते में भी तनाव बढ़ा। अरबास चार, शैक्षणिक और करियर के अवसरों में रुकावट। किशोरावस्था वह समय है जब व्यक्ति का ध्यान शिक्षा और करियर पर होना चाहिए। शादी करने से ये प्राथमिकताएँ बदल जाती हैं और करियर की संभावनाएँ कम हो सकती हैं। बिना स्थिर करियर के जीवन में उन्नति कठिन हो जाती है, जिससे जीवन स्तर प्रभावित होता है।
उदाहरण 18 वर्ष की उम्र में शादी करने वाला एक लड़का अपनी पढ़ाई और करियर पर ध्यान नहीं दे सका और जल्दी ही नौकरी छोड़ने के लिए मजबूर हो गया। करियर में स्थायित्व न होने के कारण उसकी शादी में भी समस्याएँ आईं और वह अपने साथी के लिए वह जीवन नहीं दे सका जो उसने सोचा था। तर्जा पाँच, परिवार की अनदेखी करने का परिणाम। माता पिता के अनुभव और मार्गदर्शन को अनदेखा करना अक्सर हानिकारक होता है। माता पिता अपने बच्चों के भले के लिए निर्णय लेते हैं और उन्होंने जीवन में रिश्तों को निभाने का अनुभव प्राप्त किया होता है। उनके मार्गदर्शन के बिना किशोर गलत फैसले ले सकते हैं। उदाहरण, एक 19 वर्षीय लड़की ने अपने माता पिता की बात न मानकर शादी कर ली। शादी के बाद उसका साथी घरेलू हिंसा में संलिप्त निकला और उसे बहुत संघर्ष करना पड़ा। माता पिता ने पहले ही उसे चेतावनी दी थी, परंतु उसने उसे अनदेखा किया और परिणाम स्वरूप उसे कठिन परिस्थितियों का सामना करना पड़ा। किशोर उम्र में माता पिता की इच्छा के खिलाफ शादी करने के कुछ लाभ भी हैं। एक, स्वतंत्रता और आत्मनिर्णय। किशोर को अपने जीवन के महत्वपूर्ण निर्णय लेने की आजादी मिलती है, जिससे वह अपनी इच्छाओं और सपनों के प्रति जिम्मेदार महसूस कर सकता है। दो, प्यार और साथी चुनने का अधिकार। अगर किशोर किसी खास व्यक्ति के साथ अपने रिश्ते को महत्व देता है तो अपनी पसंद के साथी के साथ शादी करना उसके लिए भावनात्मक संतोष और खुशी का स्रोत बन सकता है। थ्रीन, समाज में बदलते दृष्टिकोण। आधुनिक समाज में व्यक्तिगत पसंद और स्वतंत्रता को मान्यता दी जाती है। माता पिता की इच्छाओं के खिलाफ जाकर शादी करने से किशोर एक नए युग की सोच को अपनाने का प्रतीक बन सकता है। फोर, कौशल और अनुभव। शादी करने के बाद किशोर को पारिवारिक जिम्मेदारियों का अनुभव होता है, जिससे वह जीवन में आगे बढ़ने के लिए आवश्यक कौशल विकसित कर सकता है। पांच, सकारात्मक चुनौती। माता पिता के खिलाफ जाकर शादी करने से किशोर को खुद को साबित करने का मौका मिलता है, जिससे उसकी आत्मविश्वास में वृद्धि हो सकती है। छिक्स, भावनात्मक विकास। अपनी पसंद से शादी करने से किशोर भावनात्मक रूप से मजबूत और परिपक्व बन सकता है, क्योंकि वह अपने निर्णयों के परिणामों का सामना करने के लिए तैयार होता है। इन लाभों के साथ साथ यह भी ध्यान में रखना चाहिए कि माता पिता की इच्छाओं का सम्मान करना और उनके अनुभवों को समझना भी महत्वपूर्ण है। किशोरावस्था में माता पिता की इच्छा के खिलाफ जाकर शादी करना जीवन का बहुत बड़ा फैसला हो सकता है, जो बाद में पछतावे का कारण बन सकता है। माता पिता का अनुभव और उनकी समझ अक्सर बच्चों के लिए हितकारी होती है, जो उन्हें जिंदगी में संतुलित और सफल बनाने में मदद कर सकती है।